आज माच था नेपाल वर्सस साउथ अफरीका का जहां से थोड़ी दुखत खबर तो है लेकिन यह मैच बहुत ज़ादा रोमान चक्रा मतलब बहुत ही ज़ादा जी यहां इस मैच की हाइलाइट्स हम साथ में देखते हैं भी कि कहां पर नेपाल फसा और कहां पर नेपाल पूरी तरीके से भारी था साउथ अफरीका को दबा के रखा था यहां पर अच्छा बॉलिंग भी था नेपाल का अच्छा बैटिंग भी था पर लास्ट में एक जो चूक होगे जिसके वाइसे नेपाल यह आर गया मैच और अट दे एंड तक लग रहा था कि इस मैच को न नेपाल को महंगा पड़ गया पहले साउथ अफरीका बलेबाजी कर रहा था नेपाल बॉलिंग कर रहा था और नेपाल की बॉलिंग काफी अच्छी चल रही थी यहां पर अगर हम हाइलाइट देखना शूरू करें तो 22 रंग पर पहला विकेट यहां पर गिरा था साउथ अफरीका का और काफी खुछ था नेपाली खेमा इस विकेट के बाद तो इस पहले विकेट के बाद साउथ अफरीका ने अपने टीम के लिए कुछ रन जोड़े और यह रन काफी बड़ा यहां पर नेपाल से मिस फील्डिंग भी बहुत हो जिसके जलते रन गया साथी कुछ कैच भी छोड़े नेपाल ने जहां पर यह एक आसान सा कैच था जो छूटा जो पहले ही साउथ अफरीका को रोख सकता था लेकिन उसके बाद भी 68 पर नेपाल को जो है ना दूसरा सफलता हासी रूई जहां पर रनों की रफतायर को थोड़ा कम करने में नेपाल शक को लिया गया तो बहुत अच्छा क्यायच अलाकि शूट गया था तो इसके पद एटी टू डू रन पर एक और विकट गरा और चार विकट गिरा। तो सारे विकेट गिर गया था, नेपाल ने बहुत अच्छी बॉलिंग की थी और साट अफ्रीके ने मात्र 163 बीकेन पॉल सberry आया था बैटिंग डरे नेपाल में काफी अच्छी शुर्वात की बैटिंग चल रही थी अच्छी खासी आसिफ और बोलतेल खेल रहे थे और आसिफ काफी अच्छा खेल रहे थे काफी ज्यादा देर तक क्रीश पर डिके रहे और बोलतेल भी काफी अच्छे शॉट्स लगा रहे थे चक्का भी लगाया यह बैक पे एक अच्छा चक्का लग दूसरा विकेट गिला कप्तान रोहित पॉडेल का जो की आपने देखा था जो पुराना वाला भी था बॉल टर्न होई पुरी तरीके से विकेट पे लगी वो वाला था रोहित पॉडेल का जहां पर रोहित पॉडेल कप्तान आउट होगे और थोड़ी दे और और शायद रो अनिलकुमार शाह काफी अच्छे शॉट्स मार रहते हैं और काफी अच्छे लंबे शिष्ट्स देखने को भी लेते हैं और 85 पर यहां पर तीसरा विकेट नेपाल का गिरा जो की एक और दुखत खबर थी अनिलकुमार शाह यहां पर चलते बने उसके बाद एक और विकेट और 99 पर चौथा विकेट नेपाल ने खोला लेकिन फिर भी नेपाल बहुत स्ट्रॉंग पोजिशन परता है आप देख सकते हूं कि 16 रन चाहिए थे 13 बॉल थी नेपाल के पास जो की बहुत आसान था इस मैच को नेपाल के लिए जीतना और 4 विकेट ही खोए थे उस समय य लेकिन यहाँ पर नेपाल से काफी घलती है यहाँ पर प्रैशार में आते गए और हम देखें गिया आगे जैसे हुआ क्या एक तरफ से अच्छी बल्ले बाजी हो रही थी यहाँ पर विकेट खोया एक और नेपाल ने पाँच विकेट गिर गय थे फिर छे विकेट गिर ग जहां भी साथ देंगे उनका साथी साथ यहां पर यह match निपाल जीच जाएगा फिर अच्छे hits लगे और चौके लगे अब लास्ट में यहां पर रहे गये थे दो रन सिर्फ बनाने थे एक बॉल में अच्छे hits लगते ही जा रहे थे क्योंकि इससे पहले हम देखे रहे थे य आठ रन थे एक चौका लग गया थे जिसके बाद यहां पर सिर्फ बचे थे दो रन एक बॉल लास्ट में जो एक बॉल पर रन बनाने थे और लग रहा था कि मैठ जीच जाए एक रन भी भागता नेपाल तो टाई हो जाता लेकिन यहां पर पूरा अंडर प्रेशर में थे और सोंपाल कामी अपोजेट साइड में थे आगे थे गुलशन चाह यहां पर एक रन बनाना था और यह बॉल काफी जादा इंपॉर्टन थी नेपाल के लास्ट बॉल तो यह बॉल जब कराई गई तो काफी बाउंस बॉल थी जिसको यहां पर नेपाल खेल नहीं पाया औ और इस बॉल को अगर शायद थोड़ा दूर पहुचा पाते तो यह सिंगल मिल जाता यह मैच ड्रो हो जाता लेकिन फिर भी भागे और लास्ट में आपर कई ना कई जिजक रही तुरंत भाग जाना चाहिए तो पहुच भी जाते थोड़ा सा बचा गैप और यहां पर एक विकेट भी गिर गया जिसकी वज़े से रन तो मिला नहीं और नेपाल इस मैच को सिर्फ और सिर्फ एक रन से हारा आप समझ रहना एक रन से मात्र हारा नेपाल और बहुत दुख हुआ क्योंकि यह मैच पूरी तरिके से नेपाल की जोली में था उसको साउथ अफरीका ने खीच के अपने पास निकाल लिया क्योंकि इतनी स्टॉंग पोजिशन में नेपाल था विकेट थे बॉल्स थी लास्ट में इतना भी प्रशन नहीं था लेकिन फिर भी उसको लास्ट तक जो खीचा गया जिसकी वज़े से नेपाल यह हार गया अगर थोड़ा पहले शौट पर गेम को अपने पक्ष में किया सौथ अफ्रिकाल तो हम तो कहेंगे कि यह गेम पूरी तरिके से नेपाल जीत रा था पूरे मैच में नेपाल स्टॉंग था लास्ट में यहाँ पर अंडर प्रेशर और जो प्रेशर हैंडलिंग है मुझे लगता है वह गलत हुई और यह ही चीज जो है कहीं नहीं हम को तद्रूर्बा सिखाता है और यह जो प्रिशर हैंडलिंग कर ना यहां पर कहीं भाधी पड़ है क्योंकि ती प्रिशर ठीक से हांडल नहीं कर पाई प्लेयर जो एक रन सिर्फ बनाना था और कैसे भी एक run आ सकता था लेकिन हांच जीत तो चलो लगी रहती है लग रहा था इसको जीत के नेपाल आगे मैचेस में पहुँच जाएगा लेकिन फिर भी इस मैच को हार गया मुठी से निकल गया नेपाल के अगला मैच है नेपाल वर्सस बंगलादेश का लेकिन अब स्पोर्ट्स कम होते जा रहे हैं और नेपाल का पहुचना आगे मुश्किल होता जा रहा है लेकिन फिर भी ये मैच काफी धुआदार रहा है काफी फसा हुआ मैच था काफी स्ट्रॉंग टक्कर दी नेपाल ने साउथ अफ्रीका जैसी पड़ी टीम को इतनी जबरदस चक्कर देना कोई आसान बात नहीं ये पिचेस भी काफी मुश्किल है खेलने के लिए बैटिंग करने के लिए काफी मुश्किल है और जादा रन बन स्कोर नहीं हो रहे है तो कई न कई जो स्कोर बन रहे है वो काफी अच्छे है आपको क्या लगता है नेपाल की हार की वज़े क्या रही ये प्रेशर था या फिर ये खलाब परफॉरमेंस थी अगर मैं देखू तो परफॉरमेंस ठीक थी कोई चलता है कोई नहीं चलता लेकिन अटलास तक नेपाल की जो पूरी टीम थी जो स्कोर थी वो स्कोर तक लाने में नेपाल को सफल रही थे क्योंकि कोई नहीं चला तो कोई तो काफी अच्छा खेला जहांपर हम देख तक तक आशिफ शेक ने 42 रन बनाए कुशल बुर्तिल ने 13 रन बनाए उसमें से एक चौका एक चक्का था करीबन आशिफ शेक ने 4 चौके मारे एक चक्का मारा सोंपाल कामी का एक बहुत जबरदस चक्का पड़ा था यह काफी लंबा था मज़िदार था दीपेंदर सिंग एरी ने 6 रन दोड़े अनिकुमा शा ने 27 रन जोड़े और काफी अच्छा है यहाँ पर मैच रहा है अगर हम देखें यहाँ पर स्कूर कार्ड पे बॉलर्स की बात करें तो यहाँ पर जो नेपाल की तरफ से जो दीपेंदर सिंग एरी थे वो बैट से कुछ कर नहीं पाए लेकिन तीन विकेट उन्होंने लिये बॉल से उन्होंने कमाल कर दिया वहीं पर कुशल बुर्तेल ने भी बॉलिंग जो कराई उसमें चार-चार विकेट चटका है जहाँ पर मेन बॉलर्स रन विकेट नहीं ले पाए तो कुछ अच्छा प्रदर्शन रहा लेकिन अट लास्ट यहाँ पर सब कुछ खराब हो गया और गेम में नेपाल वापसी नहीं कर पाया अट लास्ट नेपाल हार गया साथ अफरिकर ने अच्छे वापसी किया और अपने पक्ष में मैच किया आपको क्या लेंता है इसको जीतने और हानने की क्या वज़ेती कॉम्रप्स कॉमिकरेस जरूब देगा आसी ओल लीटिस अब्रिक लिए देखते है एनानी जो विश्वा